मेरे परिवारजनों, हमने अभी भारत को लेकर हर तरफ जो आशा और उत्साह है, उसकी चर्चा की। ये आशा और उम्मीद बहुत अच्छी है। जब भारत विकसित होगा तो इसका सबसे अधिक लाभ युवाओं को ही होगा। लेकिन युवाओं को इसका लाभ तब और ज्यादा मिलेगा जब वो फिट होंगे। आजकल हम देखते हैं कि lifestyle related disease के बारे में कितनी बातें होती हैं। यह हम सभी के लिए, खासकर युवाओं के लिए ज्यादा चिंता की बात है। इस mann ki baat के लिए मैंने आप सभी से fit india से जुड़े इनपुट भेजने का आग्रह किया था। आप लोगों ने जो रिस्पांस दिया, उसने मुझे उत्साह से भर दिया है। namo app पर बड़ी संख्या में मुझे स्टार्टअप्स ने भी अपने सुझाव भेजे हैं। उन्होंने अपने कई तरह के अनूठे प्रयासों की चर्चा की है। साथियो, भारत के प्रयास से 2023 को इंटरनेशनल ईयर ओएफ मिलेट्स के रूप में मनाया गया। इससे इस क्षेत्र में काम करने वाले स्टार्टअप्स को बहुत सारे अवसर मिले। इनमें लखनऊ से शुरू हुए कीरोज फूड्स, प्रयागराज के grandma मिलेट्स और न्यूट्रास्यूटिकल रिच ऑर्गेनिक इंडिया जैसे कई स्टार्टअप्स शामिल हैं। एल्पिनो हेल्थ फूड्स, अबोरियल और कीरोज फूड्स से जुड़े युवा हेल्दी फूड के ऑप्शंस को लेकर नएनए इनोवेशन भी कर रहे हैं। बेंगलुरु के unbox health से जुड़े युवाओं ने ये भी बताया है कि कैसे वे लोगों को उनकी पसंदीदा डाइट चुनने में मदद कर रहे हैं। फिजिकल हेल्थ को लेकर दिलचस्पी जिस तरह से बढ़ रही है, उससे इस क्षेत्र से जुड़े कोचेस और ट्रेनर्स की डिमांड भी बढ़ रही है। जोगो टेक्नोलॉजीज जैसे स्टार्टअप्स इस मांग को पूरा करने में मदद कर रहे हैं। साथियो, आज फिजिकल हेल्थ और वेलबीइंग की चर्चा तो खूब होती है, लेकिन इससे जुड़ा एक और बड़ा पहलू है mental health का। मुझे यह जानकर बहुत खुशी हुई है कि मुंबई के इन्फी और yourdost जैसे स्टार्टअप्स mental health और वेलबीइंग को इम्प्रूव करने के लिए काम कर रहे हैं।
इतना ही नहीं, आज इसके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी किया जा रहा है। साथियो, मैं यहाँ कुछ ही स्टार्टअप्स का नाम ले सकता हूँ क्योंकि लिस्ट बहुत लंबी है। मैं आप सभी से आग्रह करूँगा कि fit india के सपने को साकार करने की दिशा में इनोवेटिव हेल्थकेयर startups के बारे में मुझे जरूर लिखते रहें।